अब बात करते हैं पन्ना की। हीरो के लिए विख्यात पन्ना की रत्नगर्भा धरती कब किसे रंग से राजा बना दे यह कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही मामला शुक्रवार को सामने आया है, जहां एक गरीब मजदूर को मालामाल कर दिया है। पन्ना जिले के धर्मपुर थाना अंतर्गत ग्राम अमलिया निवासी सुरेंद्र पाल को उथली खदान क्षेत्र पट्टी में जेम क्वालिटी वाला तीन दशमलव एक पाँच कैरेट वजन का हीरा मिला है। इस हीरे की अनुमानित कीमत पंद्रह लाख रुपए के लगभग बताई जा रही है। खदान में हीरा मिलने की खबर के बाद से मजदूर सुरेंद्र पाल के घर में खुशी का माहौल है। हीरा धारक सुरेंद्र पाल ने कलेक्ट्रेट स्थित हीरा कार्यालय आकर वहां विधिवत हीरा जमा कर दिया है। हीरा कार्यालय पन्ना के हीरा पारखी अनुपम सिंह ने बताया कि सवा तीन कैरेट वजन का यह हीरा उज्जवल किस्म का है, जो गुणवत्ता और कीमत के लिहाज से अच्छा माना जाता है। इन्होंने बताया कि पन्ना में उथली खदानों से प्राप्त इस हीरे को आगामी नीलामी में रखा जाएगा। बिक्री से प्राप्त राशि में से शासन की रॉयल्टी काटने के बाद शेष राशि हीरा धारक को प्रदान की जाएगी। हीरे की अनुमानित कीमत पूछे जाने पर हीरा पारखी ने बताया, हीरा जेम क्वालिटी का है, जिसकी अच्छी कीमत मिलने की उम्मीद है, लेकिन अभी उसकी कीमत नहीं बताई जा सकती। हीरा अधिकारी रवि पटेल ने बताया कि इस हीरे को कार्यालय में जमा करवा दिया गया है। अगली नीलामी में इसे रखा जाएगा। नीलामी के बाद मिलने वाली राशि से ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट शासन की रॉयल्टी काटकर बाकी रकम हीरा धारक के खाते में भेज दी जाएगी। हीरा धारक सुरेंद्र पाल ने बताया कि आर्थिक तंगी से निजात पाने करीब छह माह से हीरा खदान लगातार हीरों की तलाश करता आ रहा है, लेकिन अभी तक कुछ हाथ नहीं लगा था। मजदूरी करके बड़ी मुश्किल से अपना घर परिवार चला रहे थे। हीरा मिलने की अपनी खुशी का इजहार करते हुए सुरेंद्र ने कहा कि भगवान ने हमारी फरियाद सुन ली, जिससे इन्हें आज हीरा मिल गया है। सुनील बताते हैं कि घर की आर्थिक स्थिति खराब होने की वजह से वह बच्चों की अच्छी परवरिश और पढ़ाई को लेकर चिंतित था।